Information Center में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तुलसी के गुणों के बारे में तो सभी जानते हैं। आयुर्वेद में तुलसी को एक औषधीय गुणों से भरपूर पौधा माना गया है। तुलसी का उपयोग बहुत पहले से आयुर्वेदिक दवाइयों में किया जाता रहा है। ये कई बीमारियों को सही करने में सक्षम है। इसलिए आयुर्वेद में तुलसी को विशेष महत्व दिया जाता है। पहले के समय में किसी के बीमार पड़ने पर दादी नानी के नुस्खों में भी तुलसी का उपयोग होता था। तुलसी में एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं, जो बदलते मौसम में होने वाली परेशानियों से भी बचाते हैं। आइए जानते हैं तुलसी के उपयोग और फ़ायदे। तुलसी के पत्तों में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। इससे हमारा शरीर रोगों से लड़ने में सक्षम बनता है। प्रतिदिन सुबह तुलसी के एक या दो पत्ते खाने से बदलते मौसम में होने वाले रोगों की वजह से बार बार बीमार नहीं पड़ते हैं। तुलसी के पत्ते मुँह में दुर्गंध से निजात दिलाते हैं। रोज़ाना तुलसी के कुछ पत्ते मुँह में रखकर चूसने से सांस में आने वाली दुर्गंध दूर होती है। लेकिन तुलसी के पत्तों को दांत से चबाकर नहीं खाना चाहिए। तुलसी सर्दी जुकाम के साथ बुखार में भी फ़ायदा पहुंचाती है। काली मिर्च और तुलसी को पानी में उबालकर काढ़ा बनाएँ। इसमें मिश्री डालें। इसको पीने से बुखार में राहत मिलती है। जुकाम होने पर तुलसी को पानी में उबालकर भाप लेने से भी फ़ायदा होता है। तुलसी पेट संबंधित परेशानियों में भी लाभ पहुंचाती है। लूज़ मोशन होने पर तुलसी को जीरे के साथ पीस लें और दिन में तीन से चार बार इस मिश्रण को खाएँ। इससे दस्त की समस्या से निजात मिलेगी। घर में काम करते वक्त थोड़ी बहुत चोट लग जाती है तो तुलसी के पत्ते और फिटकरी को मिलाकर घाव पर लगाना चाहिए। इससे घाव जल्दी ठीक होने लगता है। आपको ये जानकारी कैसी लगी? आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।